सभी को नमस्कार, मैं डॉक्टर कैलाश एक बार फिर से लेकर के आया हूँ Raj comics by Manoj Gupta ji की तरफ से प्रकाशित बिग साइज सेट फोर का रिव्यू। जी हाँ, बिग साइज़ का कलेक्शन मैंने आपको शो करा था। <clears throat> इन कॉमिक्स में से कुछ कॉमिक्स का मैं इंडिविजुअल रिव्यू पहले बना चुका हूँ नॉर्मल साइज़ में। जैसा कि मुझे याद है KOHARAM कॉमिक्स का मैं नॉर्मल साइज़ में जब ये रिप्रिंट आया था 2019 में रिप्रिंट किया था RAJ Comics ने इसको, ग्लोसी पेपर में 150 उसका प्राइस रखा था उन्होंने। और उसके अलावा चालीस रुपये का मेरे पास में 2007 का एक रिप्रिंट था। उन दोनों का मैंने कंपैरिजन वीडियो बनाया था, वो आपको चैनल में प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो वो इस तरह से मैं रिव्यू कर चुका हूँ। अदरवाइज़ बिग साइज़ सेट थ्री का DETAILED REVIEW अभी तक नहीं आया है चैनल पर। और बिग साइज़ के जितने भी सेट आए हैं RAJ COMICS BY MANOJ GUPTA ji की तरफ से, ये वो कॉमिक्स हैं सारे सारे, उन सभी का मैं रिव्यू कर चुका हूँ। Set one, set two, set four, set four, four point five, सभी का अनबॉक्सिंग भी कर रखा और वीडियो भी बना रखा है। तो सेट थ्री एक ऐसा सेट बन जाता है जिसके बारे में एक DETAILED REVIEW नहीं हुआ है इन पांचों कॉमिक्स का। कौन कौन सी कॉमिक्स शामिल हैं, क्या क्या, कैसी इनकी स्टोरी लाइन है, वर्थी है कि नहीं बाय करने के लिए, बात करते हैं इसके बारे में। तो RAJ COMICS BY MANOJ GUPTA ji जो ये नया साइज़ लेकर के आए हैं, जो फिर आया बांके लाल में हमको देखने को मिला। और सर्प सत्र <clears throat> हमेशा दिखाता हूँ क्योंकि पहली बार सर्प सत्र में ही हमको ये साइज़ देखने को मिला था। ये, ये साइज़ पहली बार सर्प सत्र में देखने को मिला RAJ COMICS BY MANOJ GUPTA ji की तरफ से। और अमर चित्रकथा के इक्वल ये साइज़ है, थोड़ा बहुत थोड़ा सा छोटा है पर अमल, अमर चित्रकथा की इक्वल साइज़ है, काफ़ी कंफर्टेबल साइज़ है। तो RAJ COMICS BY MANOJ GUPTA ji ने न सिर्फ ओरिजिनल कॉमिक्स बल्कि कुछ रिप्रिंट्स भी वो लेकर के आए बिग साइज़ में। तो ये तो कुछ नए कॉमिक्स हैं, ओरिजिनल कॉमिक्स हैं 2021 के। बाकी लाल के तीन कॉमिक्स आ चुके हैं साइज़ में और Nagraj के दो। आज़ादी की ज्वाला एक ऐसा जो न्यू कॉमिक्स था जो पुराने साइज़ में आया था। खैर, तो रिप्रिंट करे गए काफ़ी comics big size set one और बिग साइज सेट टू के नाम से। और फिर आया big size set three. Big size set one और टू में ज़्यादातर <clears throat> Anupam Sinha ji द्वारा बनाए गए टू इन वन कॉमिक्स, यानी कि टू इन वन कॉमिक्स विषयांक शामिल किए गए। ये वो कॉमिक्स हैं, देखिए कुछ नाम आपको दिख रहे होंगे, इस तरीके से अरेंज किए हुए हैं। और इनमें हमको डबल फोल्डेड कवर देखने को मिले, ये देखिए, और 96 pages. Big size set one और बिग साइज सेट टू में जितने भी कॉमिक्स थे वो 96 पेजेस के थे और उनमें से डबल फोल्डेड कवर <clears throat> front और बैक दोनों में हमको देखने को मिले। बिग साइज में हालांकि ये फर्स्ट टाइम पब्लिश हुए हैं, इससे पहले कॉमिक्स बिग साइज़ में नहीं आए थे। बिग साइज सेट थ्री की खासियत ये रही, आ, सेट वन एंड सेट टू में जो ये कॉमिक्स शामिल किए गए थे टू इन वन कॉमिक्स, वो 1996 से लेकर के ईयर 1999 तक गर्मियों की छुट्टियों में प्रकाशित होते थे। तो टोटल बिग साइज़ सेट 1 और 2 में 8 Comics थे, 8 Comics, और जिनमें से 1996 में एक Comics आया था और ईयर 2000 में एक, और बाकी के ईयर में दो दो मिलाकर के टोटल 8 Comics हो गए। ईयर 2000 का एक Comics शामिल किया गया था KAYAMAT, 96 पेजेस का डबल फोल्डेड। वो उसमें थोड़ा सा सीक्वेंस बदला, बाकी तो बिल्कुल सीक्वेंस में आए ये Comics. KAYAMAT से पहले KOHARAM आ चुका था, ये बात मैंने जब बिग साइज सेट 2 मैंने डिस्कस किया था तो भी मैंने ये बात डिस्कस करी थी, पूरा मैंने कनेक्शन बताया था। इसी वजह से जो है हमको KOHARAM में KAYAMAT का ऐड मिलता है। बट KAYAMAT को उसमें शामिल करने के डिसीजन कई तरीके से करेक्ट था, मैंने वो भी डिस्कस किया था। एक तो 96 पेजेस का होना, दूसरा डबल फोल्डेड कवर का होना, और तीसरा जो है SOORMA के साथ इसका थोड़ा कनेक्शन होना, तो उस सेट में इसको देने में काफ़ी ठीक रहा ये डिसीजन, तो इसको रखते हैं। अब बात करते हैं KOHARAM, JALJALA, SARVSHAKTIMAN, SARVNASH और SANGRAM के बारे में। बिग साइज सेट 3 में Comics निकाले गए और जितने भी Comics निकाले गए वो स्टोरी वाइज और आर्टवर्क वाइज काफ़ी स्पेशल थे। पूरे साल में एक या दो आते थे तो पूरे साल भर उनकी प्लानिंग चलती थी, इस तरीके से काफ़ी स्पेशल थे। और अच्छी प्रिंटिंग क्वालिटी और अच्छे पेजेस के साथ में मनोज गुप्ता जी लेकर के आए और साइज़ भी बिग था, कहीं पे भी कोई भी प्रिंटिंग इशू या कुछ भी इशू देखने को नहीं मिला। KOHARAM ओरिजिनली ईयर 2000 में आया था नॉर्मल साइज़ में, मैं पहले भी कई बार चर्चा कर चुका हूँ इस बार की। और ये जैसा सिल्वर में इसका नाम लिखा हुआ है और यहाँ पे जो होलोग्राम बना रखा है, ये जो करेक्टर है हरू है इसका नाम, और ऐसा होलोग्राम आया था ओरिजिनली। और जब बिग साइज सेट 3 अनाउंस हुआ था तब तक ऐसा कुछ हमको एक्सपेक्टेड नहीं था कि इस फॉर्मेट में ये Comics मिलने वाली है। लेकिन जब ये रिलीज़ हुआ था, मतलब प्री ऑर्डर के होने के बाद रिलीज़ जब हुआ था, जब सेलर्स के पास पहुँचा था, तो जब इसको शो किया गया था कि भाई बिग साइज सेट 3 अराइव्ड, तो Comics थोड़ी सी इस हिसाब से रखी हुई मिली थी, मतलब उसमें दिखाया हुआ नहीं था कि KOHARAM में क्या देखने को मिलेगा। तो उससे भी लोगों को थोड़ा शक हुआ था कि हरू छुपाया हुआ क्यों है। तो खैर हो सकता है लास्ट मोमेंट पे प्लानिंग बदली गई हो और इसलिए KOHARAM लेट पहुंची थी। हेलो बुक माइन और अदर सेलर्स के पास में भी पहले सारी Comics आ गई थी 4, और KOHARAM थोड़ी सी लेट आई थी क्योंकि इसमें थोड़ा सा ये काम हुआ था। खैर तो एक अच्छा प्रयास था जो पहले से ही प्री ऑर्डर में प्राइस बताई गई थी, सेम प्राइस पे एक <clears throat> नई चीज़, एक्स्ट्रा चीज़ मिल जाना काफ़ी अच्छा रहता है। तो ये एक अच्छी चीज़ देखने को मिली थी RAJ Comics. अदरवाइज हमने अभी ये नए एग्जाम्पल भी देखे हैं जिसमें प्री ऑर्डर में जो प्राइस था बाद में निकल करके आई नई प्राइस के साथ में चीज़ें आई हैं, तो ऐसी भी इंसिडेंट देखने को मिले। तो ये एक काफ़ी प्लेजेंट सरप्राइज़ था सभी पाठकों के लिए। और जो फैंस थे वो इस चीज़ की काफ़ी समय से डिमांड कर रहे थे और इस फॉर्मेट का Comics ये ईयर 2000 में आया था, काफ़ी रेयर हो गया था, मतलब बहुत कम ऐसे लोग मिल, मिलते थे जिनका ऐसी Comics मिलता था ओरिजिनल। तो ये हमको ओरिजिनल से भी बेटर लगा फील में, क्योंकि एक तो बिग साइज़ में आया है फर्स्ट टाइम, प्लस ये ओरिजिनल फॉर्मेट और पेज क्वालिटी भी ग्लोसी, मतलब उतना ग्लोसी तो नहीं जितना कि 2019 में आया था, बट हाँ एक डिसेंट ग्लोसी है जिसमें कि हमको आर्टवर्क बिल्कुल अच्छे से दिखाई दे रहा है। तो बहुत अच्छी पेज क्वालिटी है और कवर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। बिग साइज सेट 4 और 4.5 में कवर क्वालिटी में थोड़ा सा इशू देखने को मिला, इसकी कवर क्वालिटी में कोई भी शिकायत नहीं, बहुत अच्छी कवर क्वालिटी। KOHARAM इस सेट का सबसे पहला Comics. और इसके अलावा ये RAJ Comics का पहला MULTISTARR comics है जिसमें काफ़ी सारे कैरेक्टर थे। मतलब RAJ Comics के सारे कैरेक्टर होना तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उन कैरेक्टर्स के अलग अलग फ्लेवर होते हैं अलग अलग टाइमलाइन होती है। जैसे कि भोकाल एक कैरेक्टर है बांकेलाल एक कैरेक्टर है। ये कैरेक्टर जो है पुराने ज़माने के हैं तो इनको Nagraj और Super Commando Dhruv के साथ लान पाना थोड़ा सा टफ रहता है। राजनगर की तबाही, मैं फिर से आ जाता हूँ। बिग साइज़ सेट वन का पहला Comics जो एक ओरिजिनली 1996 में प्रकाशित हुआ था, उसके पीछे एक पोस्टर, उसके फ्री एक एक अनाउंसमेंट हुई थी, लेकिन जब ये Comics आई थी तो फ्री कुछ नहीं मिला था, तो पाठक काफ़ी नाराज़ भी हुए थे, पर तब सोशल मीडिया वगैरह नहीं हुआ करता था। लेटर्स में उन्होंने नाराज़गी जाहिर करी कि इसके साथ उन्हें कोई पोस्टर नहीं मिला। और फिर जो पब्लिकेशन ने ये एक्सप्लेनेशन दिया था कि इसके पीछे जो ये डबल फोल्डेड कवर है, यही एक्चुअली वो फ्री पोस्टर है। इसमें देखिए RAJ Comics के काफ़ी सारे कैरेक्टर बना रखे हैं, सिर्फ बना रखे हैं प्रमोशन के लिए, लेकिन इसको देख करके एक KOHARAM की झलक मिलती है। हो सकता है कि उनके माइंड में कोई विज़न रहा हो जो चार साल बाद सन 2000 में अपने मूर्त रूप में आया हो। तो इसमें अलग अलग टाइप के कैरेक्टर दिखते हैं, जिनमें से देखिए ये योद्धा है, गोजो है, भोकाल है, अश्वराज है, फाइटर टोड्स और बांकेलाल है। ये कैरेक्टर को एक साथ लाना उस टाइम के हिसाब से पॉसिबल नहीं था। उस टाइम के जो रीडर्स थे उन, उनको भी ऐसी स्टोरीज़ पढ़ने की आदत नहीं थी। अगर हम आज की बात करें तो आज तो अलग अलग टाइमलाइन की बातें चलती हैं, उसके अलावा अलग अलग यूनिवर्स की बातें चलती हैं, अलग अलग आयाम होते हैं, तो अब ये पॉसिबल है। अब तो बांकेलाल के साथ भी Nagraj Dhruv के Comics आना पॉसिबल है, और फाइटर टोड्स के साथ Nagraj Dhruv का Comics आ ही चुका है हालांकि पहले। तो किसी भी तरह के क्रॉस ओवर आजकल पॉसिबल है, लेकिन फिर कॉम्प्लेक्सिटी भी उतनी बढ़ गई है। अगर हम सारा क्रॉस ओवर एक साथ चाहते हैं तो उसका एग्जाम्पल है सर्वनायक सीरीज़, जिसमें कि हमको बारह Comics देखने को मिले एक सीरीज़ में, और सर्वनायक विस्तार जो उसका एक साथ में पहला सीरीज़ चल रही थी उसमें चार Comics देखने को मिले थे शायद। तो बारह और चार सोलह Comics प्रकाशित होने के बाद भी वो सीरीज़ कंप्लीट नहीं हो पाई, और समय इतना लग गया 2013 से लेकर के सन 2020 तक कि जो पब्लिकेशन में कुछ डिस्प्यूट हुआ या जो भी बात हुई, जो अलग अलग पब्लिकेशन नए सामने निकल करके आए, RAJ Comics by SANJAY GUPTA और RAJ Comics by MANOJ GUPTA, तो सीरीज़ अधूरी रह गई। और उसके बाद को और भी सीरीज़ अधूरी रह गई, और न सिर्फ अधूरी रह गई बल्कि कुछ अनाउंस्ड सीरीज़ भी काफ़ी काम होने के बाद भी उन पर कुछ हमको अपडेट्स नहीं मिल पाए। तो काफ़ी चीज़ें हैं उनका वेट हम सबको अभी एक साल से क्या कई सालों से वेट कर रहे हैं। खैर इसी, इसी पॉइंट पे फिर से आते हैं। तो मेरा कहने का मतलब था उस टाइम के हिसाब से ऐसी सोच डेवलप कर पाना काफ़ी मुश्किल था कि भोकाल बांकेलाल सबको लाया जा सके। लेकिन हाँ, अगर इन कैरेक्टर्स में से, या मैं कहूँगा 1996 के बाद जो और कैरेक्टर डेवलप हुए उनमें से अगर चूज़ करना हो तो वर्तमान जो उस समय का सन 2000 की बात कर रहा हूँ, जो टाइमलाइन था उसके हिसाब से हीरो निकल करके आते हैं Nagraj एक, DOGA, Super Commando Dhruv, PARMANU, inspector STEEL, TIRANGA, ये कुछ हीरो हैं जो निकल करके आते हैं। इनको जो एक एक टाइमलाइन में है ये, इनके साथ एक Comics बनाना पॉसिबल है। अब योद्धा को मुझे नहीं पता, मैं बहुत ज़्यादा परिचित नहीं हूँ इस करेक्टर से। सिर्फ अभी जो big size set four and four point five में जो है ना टक्कर वगैरह वो Comics पढ़ी है, तो ऐसा लगता है कि राजनगर में ही उनका कुछ कार्य क्षेत्र था, लेकिन उसकी Comics बंद हो गई थी। तो KOHARAM में शायद जब तो KOHARAM पब्लिश हुई तो अभी इतने पॉपुलर नहीं थे। और इसमें कुछ और करेक्टर बने हुए नहीं है, मे बी वो नाइनटीन नाइन्टी सिक्स के बाद उनकी Comics आई हूँ, जैसे कि ANTHONY ANTHONY कैरेक्टर इसमें शो नहीं कर रखा, बट वो करंट टाइमलाइन का कैरेक्टर है तो उसको भी लाना पॉसिबल है। तो इस पोस्टर से एक हमको ग्लिम्स मिलता है, अगर MULTISTAR RAJ Comics प्लान करेगी तो उसमें कौन कौन होगा। और एक बात और, 1998 में को शक्ति वर्ष के रूप में मनाया गया था, मैंने आपको पहले भी बताया था। और काफ़ी सारी Nagraj, Dhruv और अदर सुपर हीरो के साथ में हमको शक्ति की Comics देखने को मिली। और ईयर 1999 में जो बिग साइज सेट में टू में इंक्लूड KALIYUG है Comics, उसमें हमको शक्ति करेक्टर भी देखने को मिला। तो बहुत पावरफुल करेक्टर बनाया गया था शक्ति, वो भी पॉसिबल है। तो इस तरीके से थोड़ा सा इसी पोस्टर में से करंट टाइमलाइन के करेक्टर अगर हम निकालें, उठाए जाएँ और उसको थोड़ा सा 2000 के हिसाब से मॉडर्न, मतलब अभी तो 2000 भी 20 साल पुरानी बात हो गई है, बीस इक्कीस साल पुरानी बात हो गई, लेकिन उस हिसाब से जो सन 2000 तो एक काफ़ी मायनों में एक अलग ही साल था। मतलब यूँ बोलते थे ईयर टू के बोलते थे, बहुत ज़्यादा बूम सा आया था। और लोग ऐसा बोलते थे कंप्यूटर्स ख़राब हो जाएंगे क्योंकि कैलकुलेशंस गलत हो जाएंगे, ऐसे काफ़ी अफवाहें सुनने को मिलती थी। और उस समय की जो मूवीज़ वगैरह होती थी, जैसे मेला था, ये पता नहीं कौन सा, देखो कि टू थाउजेंड ज़माना आ गया, ऐसा भी एक गाना आया था। काफ़ी मतलब एक ऐसा लगा था नया समय आ गया है, ईयर टू के में आ रहे हैं, नई सदी में आ रहे हैं, ऐसा एक समय था वो भी। खैर, तो क्या क्या चेंजेस हुए मैंने आपको बताया। एक चेंज और था, ये BHERIYA जो आपको करेक्टर दिख रहा है, नाइनटीन नाइन्टी एट में ये हुआ था। नाइनटीन नाइन्टी एट में KOBI और BHERIYA Comics आया था, जो मैं बिग साइज सेट वन और टू डिस्कस कर चुका हूँ। सेम उसी फॉर्मेट में KOBI और BHERIYA Comics आया था ईयर नाइनटीन नाइन्टी एट में, जब तानाशाह और SOORMA पब्लिश हुए थे, KOBI और BHERIYA ग्लोसी में। जैसे अब हम ग्लोसी में देख रहे हैं, उस समय ग्लोसी में आया था नाइनटीन नाइन्टी एट में। और उसके एक साल बाद जब NISHACHAR और KALIYUG Comics आए थे, तब आया था बली कुठार, वो भी ग्लोसी में। बहुत शानदार Comics थे BHERIYA के, अभी भी हमको वेट है उनके रिप्रिंट्स का, देखते कब अनाउंस होते हैं। तो वो Comics आए थे, उसमें एक ऐसी घटनाक्रम हुआ नाइनटीन नाइन्टी एट में कि BHERIYA के दो पार्ट अलग हो गए। ये आधा जानवर आधा इंसान है BHERIYA, देखिए ये कैसा सुपर हीरो है। मैंने इनके बारे में डिस्कस भी किया है, जो बिग साइज सेट फोर में डिस्कस किया था। तो इसके दो पार्ट हो गए और दो कैरेक्टर हमको देखने को मिले, KOBI और BHERIYA. उनमें से देखिए एक आपको दिख रहा होगा KOHARAM के टाइटल कवर में, ये KOBI है, जो जानवर वाला पार्ट अलग हो गया, BHERIYA अलग हो गया, वो भी इसमें दिखा नहीं रखा। तो चार साल बाद जो राजनगर तबाही के पीछे पोस्टर था, अगर इनमें से मैं मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर मैं करंट टाइमलाइन के कैरेक्टर उठाऊं तो मैं बता चुका हूँ कौन कौन से कैरेक्टर आएंगे और क्या मॉडिफिकेशन होगा। नाइनटीन नाइन्टी एट का मॉडिफिकेशन, एक तो ये कि उसमें शक्ति नया कैरेक्टर आ गया था, ये रहा।
KOBI बड़े अलग हो चुके थे, वो चेंज देखने को मिलेगा। प्लस ANTHONY का कैरेक्टर मेरे को उसमें देखने को नहीं मिला, हो सकता है कि वो उस समय इस पोस्टर में शामिल ना किया गया हो या फिर उस समय वो इंट्रोड्यूस ना हुआ हो। तो इन सब चेंजेस को लेकर के उस समय ईयर 2000 के जो करंट टाइमलाइन के हीरोज़ थे उनको लेकर के बनाया गया KOHARAM बहुत ही सक्सेसफुल रहा। इतना सक्सेसफुल रहा कि जैसे राजनगर की तबाही 96 पेजेस ईयर 1996 से जो एक फॉर्मेट शुरू हुआ था जो हर साल फॉलो होने लगा, KOHARAM से भी ऐसा ही बेंचमार्क सेट हुआ। अब हर साल एक 128 पेजेस का comics प्लान होना शुरू हो गया। तो ये है KOHARAM हमारे सामने। क्या स्टोरी है इसकी? एलियन ये जो ग्लो कर रहा है होलोग्राम जैसा, और उसमें होलोग्राम स्टिकर काफ़ी फ्री मिलते थे ईयर 1999 के जो Comics थे, जैसे कि सम्मोहन क्यूज मास्टर वगैरह, तो होलोग्राम का भी काफ़ी चलन चल रहा था, उसमें कलरफुल लाइट्स दिखती थी, तो वो ऐसा बनाया गया। ये एक एलियन था और एलियन के जो अटैक्स होते हैं, इवन आपने मार्वल डीसी की मूवीज़ में देखा होगा, थोड़े से ग्लोबल लेवल के होते हैं, अक्रॉस the globe होते हैं कि भाई जो है पृथ्वी को मिटा देना है या किसी और ग्रह का आधिपत्य कर देना है, तो फिर हमारे सारे के सारे सुपर हीरोज उनसे लड़ना शुरू कर देते हैं। एवेंजर्स जो 2012 में जो एक एक फिल्म आई थी मूवी, उसमें भी आपको ऐसा कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा। जस्टिस लीग जो 2015 में आई थी और फिर उसका जैक स्नाइडर कट ये 2020 में शायद आया था या इसी या 21 में आया था। तो आपको मतलब चाहे आप जस्टिस लीग देख लीजिए, मार्वल की एवेंजर्स देख लीजिए, कुछ भी देख लीजिए, आपको अगर सभी सुपर हीरोज़ को असेंबल करा के ऐसा कोई खतरा दिखाना है तो निश्चित रूप से एलियन ही होना चाहिए। तो खैर सेम ऐसा ही पैटर्न फॉलो किया गया, लेकिन ट्रीटमेंट बहुत शानदार था, बहुत ही शानदार ट्रीटमेंट दिया गया। ये देखिए इसका फ्रंट कवर, Anupam Sinha जी का चित्रांकन और VINOD KUMAR जी की इंकिंग। और इसमें देखिए ये जो हरू है ना, जो बाहर जो होलोग्राम दिया था उसका असली कलर यहाँ देखने को मिला। और इवन जो रिप्रिंट में आप देखना मेरा वीडियो अगर आप देख पाओ तो उसमें यही कलर बाहर स्कीम फॉलो की गई थी। खैर तो इतना बड़ा देखिए हरू बना रखा है, बाकी छोटे छोटे से बना रखे हैं। TIRANGA है, SHAKTI है, DOGA है, ANTHONY है, STEEL है, KOBI है, Nagraj Dhruv. तो ये बॉडी रेशियो भी काफ़ी अच्छे बनाते हैं Anupam Sinha जी। और SHAKTI इंट्रोड्यूस हो गई थी तो SHAKTI के भी Comics लिस्ट हमको देखने को मिलती है विद ओरिजिनल सेट डिटेल से। देखिए इसमें लिखा भी है, देखिए पृष्ठ संख्या 128, मूल्य 40 रुपये, एक स्टिकर मुफ्त, घुसपैठिया, एक ट्रेडिंग कार्ड। पर मुझे जहाँ तक मुझे पता है इसके साथ कोई स्टिकर नहीं मिला था, जहाँ तक मुझे पता है, लिख तो रखा है स्टिकर मुफ्त, मिला नहीं था। खैर ये देखिए तो इसमें कहानी शुरू होती है। और ये 2000 का ये जो Comics था, इससे पहले फ्लैट कलरिंग होती थी और थोड़ा थोड़ा डिजिटल कलरिंग इंट्रोड्यूस हो गई थी, तो कुछ फ्रेम्स में हो सकता है हमें वो देखने को मिलती। कवर वगैरह में काफ़ी अच्छी डिजिटलाइज कलरिंग मिलती थी। ये नाइनटीन नाइनटी नाइनटीन नाइनटी नाइन का Comics है KALIYUG, लेकिन अंदर हमको फ्लैट कलरिंग ही देखने को मिलती थी। ये एक KOHARAM का जो टाइम था उसमें हमको ट्रांजिशन फेज हम बोल सकते हैं। इसमें आपको मेनली फ्लैट कलरिंग ही मिलेगी, पर कुछ पैनल्स में, कुछ फेसेज में आपको ये देखिए इस फेस में आपको थोड़ी सी विद इफेक्ट वाली कलरिंग देखने को मिलेगी। तो कलरिंग थोड़ी थोड़ी इंप्रूव होना शुरू हो गई थी, मैं ऐसा बोल सकता हूँ। जैसे ये देखिए, कहाँ गया वो एक सीन था इसमें, ये देखिए। तो ये एक इसमें आपको इफेक्ट भी दिख रहे होंगे। तो विद इफेक्ट की कलरिंग थोड़ा थोड़ा कुछ स्पेशल फ्रेम्स में इंट्रोड्यूस की जाती थी। तो ये दोनों फ्लेवर को ये जो है इंक्लूड करती है ये Comics, मतलब फ्लैट कलरिंग से ट्रांजिशन फेज। और इसके बाद ही मैंने बताया था कि KAYAMAT अनाउंस हुआ था 96 पेज का अगेन फोल्डेड कवर के साथ में, जो बिग साइज सेट 2 में उसको शामिल किया गया। वो भी मैंने आपको जब सेट 2 की मैं डिस्कशन कर रहा था, मैं वो ट्रांजिशन फेज का वर्ड मैंने तब भी यूज़ किया था, पर आपको KAYAMAT में विद इफेक्ट की कलरिंग ज़्यादा मिलेगी, फ्लैट कलरिंग कम मिलेगी। मतलब धीरे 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 फ्लैट कलरिंग कम हो गई थी। देखिए ये फेस देखिए आप भारती और Nagraj का, आपको इफेक्ट दिखेगा, इफेक्ट दिखेंगे, जो फेस बिल्कुल फ्लैट कलरिंग नहीं दिखेगी। और कुछ फ्रेम्स में इसमें फ्लैट कलरिंग भी दिखेगी। ये देखिए कुछ जगह फ्लैट कलरिंग दिखेगी और कुछ जगह जो है विद इफेक्ट्स कलरिंग दिखेगी। लेकिन KAYAMAT का अगर आप कोई भी सीन उठा के देखेंगे तो आपको फ्लैट कलरिंग कम मिलेगी, इस सीन में फ्लैट कलरिंग है, और विद इफेक्ट्स कलरिंग आपको ज़्यादा मिलेगी। तो KOHARAM के बाद आया था KAYAMAT, समझ रहे हो। तो इसमें थोड़ा सा और एडवांसमेंट देखने को मिला। और जैसे KOHARAM और KAYAMAT आए और इसके बाद में फिर मृत्युदंड, नागदीप, त्रिफना महायुद्ध, जो ये जो सीरीज आई, त्रिफना सीरीज है, तो कलरिंग काफ़ी इंप्रूव हो गई थी। मतलब फिर बाद में फ्लैट कलरिंग एक इतिहास का पार्ट बन गई थी। तो KOHARAM एक ऐसा Comics बन जाता है जिसमें आपको फ्लैट कलरिंग भी मिलेगी, बट हाँ कुछ कुछ फ्रेम्स में आपको स्पेशल इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे और वो भी इंडिकेट कर रहे थे कि क्या क्या चेंज आने वाला है। तो ईयर 2000 के बाद में या KOHARAM के बाद में काफ़ी कुछ बदल गया। इसके बाद में MULTISTAR भी प्लान होने शुरू हो गए। तो अब ट्रेंड थोड़ा चेंज हो गया था KOHARAM आने के बाद में। तो स्टोरी लाइन इसकी ऐसी है कि <coughs> एक अति मानवीय शक्ति है, एलियन शक्ति आती है पृथ्वी पर, और ये जो ये जो अजीब सा गरीब सा क्रीचर दिखा रखा है, ये भी एक पृथ्वी का एक क्रीचर है जो सांप जैसे दिखता है। तो पृथ्वी के क्रीचर को ही उन्होंने मॉडिफाई करके अपनी एनर्जी दे करके अपने लिए काम करना शुरू करा। और यही उनका तरीका होता है कि पृथ्वी के जो जो प्राणी हैं उनको ही वो अतिरिक्त ऊर्जा दे करके अपने लिए काम करवाते हैं। वो क्या काम है वो इसमें इसमें पढ़ने को मिलेगा। और धीरे धीरे ऐसे घटनाक्रम शुरू हो जाते हैं। देखिए कितने शानदार सीन बने हुए हैं Anupam Sinha जी ने बनाए हैं। तो ऐसे शानदार ऐसे घटनाक्रम शुरू होते हैं कि अलग अलग क्षेत्र से सुपर हीरोज़ उस खतरे से जूझते हैं और एक साथ असेंबल होकर के उस खतरे का सामना करते हैं। बहुत शानदार स्टोरी लाइन है। और जो इंट्रोड्यूस इंट्रोडक्शन किया गया है, DOGA का इंट्रोडक्शन है, ANTHONY का है, PARMANU है, TIRANGA STEEL, वो बहुत अच्छा है। और DOGA का, का काफ़ी फेमस भी हुआ था। देखिए DOGA को क्रोध बहुत आता है, तो इसमें ऐसा कुछ कर दिया था कि क्रोध बम बन गया था DOGA. जितना उसको गुस्सा आएगा उतना ऐसा सीन दिखाएगा, उतना ज़्यादा वो फट पड़ेगा या ऐसा कुछ देश जो दुनिया के लिए खतरा बन जाएगा। तो ये भी एक अच्छा एक फिलोसॉफिकल टच लेके रहे कि वास्तव में गुस्सा हमारे लिए काफ़ी खतरनाक होता है, बस उसके इफेक्ट हम डायरेक्ट नहीं देख पाते हैं कि किस तरीके से खतरनाक हो सकता है। विठल कामले जी की भी इंकिंग है, VINOD KUMAR जी की भी इंकिंग है, मेरी फेवरेट है VINOD KUMAR जी की इंकिंग। तो वो सारा इसमें देखने को मिलता है। देखिए ये VINOD KUMAR जी की इंकिंग है जो क्रिस्प है। तो KOBI BHERIYA, खैर इसमें BHERIYA तो मुझे बहुत कम देखने को मिला, वो हमको JALJALA में देखने को मिलता है या विध्वंस वगैरह में, इसमें कम देखने को मिला। तो ठीक है, सारे हीरोज असेंबल होते हैं और इस एलियन SHAKTI का सामना करते हैं। इस तरीके की स्टोरी लाइन है, कोई और Comics पढ़ने की जरूरत इसमें नहीं पड़ेगी, सिर्फ इन कैरेक्टर्स के नाम पता होना चाहिए। अपने आप में स्टैंड अलोन Comics है, बहुत अच्छी Comics है। तो ईयर टू थाउजेंड में काफ़ी फेमस रहा और पुराना जो एक ट्रेंड चला रहा था उसके तहत <clears throat> गर्मियों की छुट्टियों में KAYAMAT भी पब्लिश की गई। KOHARAM KAYAMAT दो Comics आई जैसे कि पहले आती थी, डिफरेंस इतना रहा, पहले 96 96 पेजेस की दो आती थी, अब एक सौ अट्ठाईस यानी कि वन ट्वेंटी एट पेजेस की दो Comics आई। इसी के अगले साल JALJALA और SANGRAM आई, उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए कि दो Comics आनी है तो आई, और JALJALA वन ट्वेंटी एट पेजेस की आई और SANGRAM जो है वो एटी पेजेस की आई। तो ये एक डिफरेंस आ गया। अगेन डबल फोल्डेड कवर में ही आई Comics, देखिए वही कलेवर, वही Nagraj Super Commando Dhruv कार्टून Comics, वही शानदार चित्रांकन, स्टोरी लाइन, और पर अस्सी पेज थे। इस वजह से जो बिग साइज सेट वन और टू है उनमें जो सभी Comics अलग बन जाते हैं वो नाइनटीन नाइन्टी सिक्स पेजेस के हैं। तो KAYAMAT को ही श्रेय जाता है नाइन्टी सिक्स पेजेस का लास्ट Comics होने का, जो डबल फोल्डेड कवर में आई Anupam Sinha जी के चित्रांकन के साथ में। अदरवाइज नाइन्टी सिक्स पेजेस की Comics काफ़ी आई है बाद में भी, बट उनमें ऐसे डबल फोल्डेड कवर नहीं थे। डबल फोल्डेड कवर SANGRAM के बाद बिल्कुल बंद हो गए और इसके बाद मुझे डबल फोल्डेड कवर देखने को मिले बाल चरित सीरीज़ की फ्लैशबैक और नोमेंस लैंड के कलेक्टर एडिशन में। जी हाँ, जिनको हम जैकेट कवर्स बोलते हैं, पर वो <clears throat> खैर अलग चीज़ है। अभी मनोज गुप्ता जी भी फिर लेके आए हैं वही कलेक्टर एडिशंस, तीन सौ तीन सौ रुपये की प्राइस के साथ में, विदाउट नॉवल्टीज़ और कोई जैकेट कवर नहीं, इसलिए मैं उनको ले भी नहीं पाया। काफ़ी अच्छा डिस्काउंट पे मिल रहे थे पर नहीं लिया मैंने उनको। तो ये SANGRAM है। चलिए यही हाथ में आगे दूसरी की बात करते हैं, वरना JALJALA की बात करनी चाहिए थी, SANGRAM की बात करते हैं। देखिए तो और SANGRAM के बाद नहीं, SANGRAM की बात करते हैं। तो SANGRAM एक ऐसा Comics है जिसमें त्रिफना सीरीज़ के बाद में जो हुआ था, उसके बाद एक छोटा सा बच्चा था जो Nagraj की लाइफ में आया या नागदीप में इंट्रोड्यूस हुआ था, उसको स्टोरी को आगे बढ़ाया गया है, Dhruv को भी इन्वॉल्व किया गया है। और इसकी देखिए ये कलरिंग हो गई थी, मैं आपको बोला था ना KOHARAM के बाद ट्रांजिशन हुआ, ये एक साल के बाद इस रिजल्ट पे पहुँचे हम लोग, इस तरीके की शानदार कलरिंग। और आर्टवर्क तो खैर शुरू से शानदार होता है अनुपम जी का। तो ये क्या मुड़ा हुआ है, ओहो, खैर मुड़ा ही रहने देते हैं, सीधा करने के बाद इसको कैंची से कट करना पड़ेगा, देखेंगे इसको, थोड़ा सा पेज मुड़ा हुआ था। तो SANGRAM में एक टाइम ट्रेवल का थोड़ा है कि पास्ट में जा कर के Nagraj स्वतंत्रता SANGRAM में हेल्प करता है और Super Commando Dhruv इसमें किस तरीके से इन्वॉल्व होता है। और इसमें भी एक थोड़ा सा एलियन टाइप का क्रीचर है, वो ज़रूरी है क्योंकि इस तरीके की एडवांस टेक्नोलॉजी दिखाना, तो उसमें थोड़ा सा एलियन हेल्पफुल रहता है, लेकिन बहुत अच्छा फ्रेश ट्रीटमेंट है। और इसमें जो आज़ादी का जो थोड़ा सा एक पुराना टाइम नाइनटीन फोर्टीज़ वाला जो टाइम दिखा रखा है, बड़ा मज़ा आया उसको देखने में भी, बहुत अच्छा लगा। I think nineteen forties का नहीं है, I am sorry, ये शायद और इससे पहले वाला टाइम भी हो सकता है कि घोड़े वगैरह काफ़ी दिखाए गए, या वही टाइम होगा। तो स्वतंत्रता संग्राम जब चल रहा था उस समय का सीन दिखाया गया, उसमें Nagraj पहुंच जाता है, लेकिन वो भूल जाता है कि वो Nagraj है, उसको ये याद रहता है कि वो राज है। और Super Commando Dhruv भी उसी यूनिवर्स में आ जाता है, लेकिन उसको सब पता रहता है कि वो कौन है। और वो Nagraj को न सिर्फ याद दिलाता है कि वो कौन है, और फिर से वर्तमान में लाने की का प्रयास करता है। ये देखिए, और इसमें गांधी जी भी देखने को मिले थे हमें थोड़े से, लास्ट के फ्रेम में होंगे शायद। आ गए गांधी जी, ये देखिए गांधी जी को भी दिखाई रखा है। तो बड़ा मज़ा आया था इसको पढ़ने में, काफ़ी मज़ा आया था। आ, संग्राम टाइम ट्रेवल के कॉन्सेप्ट पर आधारित है, और इससे ही एक RAJ Comics की टीम को इंस्पिरेशन मिली होगी Swatantrata Senani Dhruv बनाने की। जी हाँ, अब सन दो हज़ार इक्कीस में जो पहला RAJ COMICS BY MANOJ Gupta ji की तरफ से Comics आया था, Super Commando Dhruv की तर्ज पर एक और कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया गया, उसका नाम रखा गया Swatantrata Senani Dhruv. और Dhruv जैसे बाइक पे ट्रेवल करता है, वो जो है घोड़ों पर ट्रेवल करता है, और Dhruv जैसा ही उसको पोशाक वगैरह रखी गई है। तो मुझे लगता है कि संग्राम से ही उसका आइडिया आया होगा थोड़ा थोड़ा। तो ये है संग्राम। अब बात करते हैं JALJALA की, जो KOHARAM के अगले साल में आया था, यानी कि KOHARAM और KAYAMAT आए थे, पर KAYAMAT अभी इसमें शामिल नहीं है बिग साइज सेट थ्री में, और बिग साइज सेट टू में उसकी बात हो रखी है। JALJALA सन दो हज़ार एक में प्रकाशित। फिर से KAYAMAT उठानी पड़ेगी, सेट टू की Comics से लेके आनी पड़ेगी, क्योंकि KAYAMAT के बाद पब्लिश हुई थी, I am sorry KOHARAM के बाद पब्लिश हुई थी। और KOHARAM के पीछे का अगर हम ऐड देखेंगे, ये देखिए, तो KAYAMAT का इसमें ऐड दे रखा था, ये ऐड भी मैंने डिस्कस किया था। तो KAYAMAT इसके बाद जब आई तो उसके पीछे हमको ऐड देखने को मिला JALJALA का। ये देखिए, इस ऐड की ये खासियत रही जो KAYAMAT के पीछे आया था, कि इससे पहले राजनगर की तबाही या अदर जो Comics हैं, प्रलय, विनाश, तानाशाह, SOORMA, ये जो Comics होते थे, इनमें ऐसा होता था कि जो ऐड हम देख चुके होते थे किसी भी Comics का, अगर वही ऐड इन Comics में पब्लिश किया जाता था तो उसको थोड़ा सा कस्टमाइज बनाया जाता था कि वो जो है हमको अलग थोड़ा सा देखने को मिले। जैसे कि SOORMA का ही कोई ऐड है, मान लो NISHACHAR का ऐड है, तो NISHACHAR का जो जनरल ऐड आता था वो अलग था, और इसके लिए स्पेशल डबल फोल्डेड कवर के लिए ऐड बनाया जाता था। हर हर बार ऐसा हुआ, चाहे हम तानाशाह के पीछे SOORMA के ऐड की बात करें, तो अलग तरीके का ऐड देखने को मिला। इसमें इस तरीके का कुछ नहीं देखने को मिला। इसमें जो ये JALJALA का ऐड आया यही लास्ट तक कैरी हुआ था। लास्ट में एक और ऐड चेंज किया गया था, पर वो इसके लिए कस्टमाइज नहीं था। तो ये देखिए, KAYAMAT के पीछे जो डबल फोल्डेड में हमको दिया गया JALJALA का ऐड सन दो हज़ार एक में प्रकाशित, ये देखिए लिखा हुआ है। और लिखा लिखा है इसमें, मानव से टकरा गया है महामानव, वर्तमान से टकरा गया है भविष्य, इस टकराव से कांपेगा भूमंडल और आएगा JALJALA। तो मतलब Nagraj और Super Commando Dhruv के जो Comics बनाते हैं, Anupam Sinha जी ने रिवील करा था कि पहले सिर्फ एक कॉन्सेप्ट सोच लेते हैं, फिर उसका एड रिलीज करते हैं, फिर धीरे धीरे उसको डेवलप किया जाता है। तो दो हर साल मान लो कि ईयर टू थाउजेंड चल रहा है, तो उसी वक्त वो प्लान कर लेते थे कि अगले साल क्या करना है, फिर धीरे धीरे कॉन्सेप्ट को डेवलप किया जाता था। तो ईयर 2001 में हमको देखने को मिला JALJALA, जो कि बिग साइज सेट थ्री का दूसरा Comics बोल सकते हो आप, लेकिन अभी मैंने डिस्कशन कर लिया है Sangram का, तो हमारे डिस्कशन में ये तीसरा Comics निकल करके आता है JALJALA, 128 पेज का। और मैंने इसके बारे में पहले भी बता रखा है, छोटे साइज वाली जो, जो ओरिजिनल साइज़ की जो Comics थी उसको भी डिस्कस कर रखा है कि इसमें Nagraj, Super Commando Dhruv, DOGA और PARMANU, इनके भी कुछ इंट्रोडक्टरी फोर फोर पेजेस दिए गए थे। JALJALA टूटा Nagraj पर, JALJALA टूटा टूटा Dhruv पर, JALJALA टूटा PARMANU पर और JALJALA टूटा DOGA पर। फिर से बताता हूँ, हालांकि आपने देखा ही होगा पहले मेरे वीडियोज़ में। ये जो एक पेज दिया गया है पेज नंबर 55 पे, यहाँ पर थोड़ा सा ये कैप्शन चेंज कर दिया गया था। ऊपर लिखा हुआ था JALJALA टूटा Nagraj पर और इसमें था मर Nagraj मर, यहाँ से शुरू हो रहा था। तो इनमें थोड़ा सा कन्वर्सेशन दिखाया गया और थोड़ा कंप्यूटर इफेक्ट भी है, Nagraj इच्छाधारी SHAKTI में कन्वर्ट हो रहा है। और यहाँ पर एक Nagraj का ही विकसित रूप नाजगर दिखाया गया, उसे कैसे लड़ेगा। और यहाँ पर ये कैप्शन नए ऐड किए गए थे, यहाँ पर पहले लिखा हुआ था जो भी इसके बारे में लिखा हुआ था कि जानने के लिए पढ़े JALJALA वगैरह जो भी है। और ये ऐड हमको Nagraj का कहर Comics में देखने को मिला था। तो इसमें इस तरीके की ब्रांडिंग की गई कि इस, इससे पहले पब्लिश होने वाली Comics में उसके ऐड दिए गए। इससे पहले PARMANU की कैक्टस, DOGA की वर्दी और बंदूक, Nagraj के Nagraj का कहर और Super Commando Dhruv की चुम्बा सम्राट, ये Comics थी जिनमें इसके ऐड आए। तो JALJALA टूटा Nagraj पर, JALJALA टूटा Dhruv पर, JALJALA टूटा DOGA पर और JALJALA टूटा PARMANU पर, तो वो इसमें शामिल किए गए। और मैंने डिस्कस किया, कई बार डिस्कस किया जब भी इस Comics का जिक्र आया। तो ये सीन है JALJALA टूटा DOGA पर, यहाँ पर एक ये स्ट्रिप जो ऊपर बनी हुई है ये नया ऐड किया गया, उस जब ये ऐड पहले बन गया था बाय the way, तो ये हमें दिया गया। चार पे चार पेज के होते थे, तो फोर्थ पेज के नीचे यहाँ पर ये ख़त्म हो जाता था। तो इन्होंने ये एक डॉग को ही विकसित कर दिया है वो, और नीचे लिखा होता था क्या होगा जाने के लिए पड़ी ये JALJALA वगैरह। खैर, तो वो चारों मैंने आपको ढूंढ के पहले भी दिखाए थे, फिर दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए ऊपर जो छोटे से स्ट्रिप में PARMANU बना है, यहाँ पर लिखा होता है JALJALA टूटा PARMANU पर, और फिर ये सीन था यहाँ पे, ये जो इन्होंने कन्वर्सन दिखा रखा है। फोर पेज आगे जाएँ <clears throat> तो यहाँ पर ये देखिए कोई एक मक्खी सी है, इंसेक्ट काफ़ी बड़ा हो गया वो, बड़ा नहीं सॉरी ये महामानव भी काफ़ी बड़ा दिख रहा है, तो मतलब ये बड़े नहीं हुए, PARMANU छोटा हो गया। यहाँ पे लिखा था आगे क्या होगा करके। अब सिर्फ Dhruv बचता है तो वो भी दिखाई देता हूँ, हालांकि पहले भी मैं ये डिस्कशन कर चुका हूँ। देखिए ये जो सीन है यहाँ पे ब्लू कलर का Dhruv लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा होता है JALJALA टूटा Dhruv पर, और फिर वापस वही कि JALJALA आने देख Dhruv देख पृथ्वी खेलने का वक्त आ गया ऐसा करके। फोर पेज आगे जाएंगे तो यहाँ पे ऐसा ये देखो एक वृक्ष और मेटल के वायर से बना हुआ कोई प्राणी है, यहाँ पे लिखा था बड़ी JALJALA। तो इस तरह के फोर फोर पेजेस दिए गए थे अलग अलग Comics में JALJALA की ब्रांडिंग के लिए। और सेम से अब मिलता जुलता पैटर्न हमको अभी युगारंभ और जो नरक नाशक Nagraj का उत्पत्ति श्रृंखला का प्रीमियम एडिशन आया है SANJAY GUPTA जी की तरफ से, उसमें भी देखने को मिला है। उसमें जो आगामी Comics है नरक नाशक का जो नागग्रंथ सीरीज है जिसका फर्स्ट Comics आदि पर, उसके कुछ आठ पेज दिए गए थे। और युगारंभ में प्रलय का देवता जो सीरीज है उसका जो पहला Comics था नाग प्रलय, उसके पहले के चार पेज दिए गए थे। पर डिफरेंस ये रहा कि JALJALA में जो ब्रांडिंग के लिए इससे पहले के Comics में चार चार पेज दिए गए थे वो सब शामिल थे, पर अभी जो SANJAY GUPTA की तरफ से ये जो सीरीज़ आई हैं, चाहे प्रलय का देवता हो या नाग ग्रंथ, उनमें वो पेजेस शामिल नहीं थे। खैर वो एक अलग डिस्कशन का पॉइंट है। तो JALJALA में इस बार कोई एलियन देखने को नहीं मिला, जबकि महामानव मिला, और ये Super Commando Dhruv का विलेन है। ऐसा पहले भी हुआ था SOORMA में कि विलेन Super Commando Dhruv का था डॉक्टर वायरस और हीरो थे Nagraj और PARMANU. मतलब ये दो काफ़ी पावरफुल हीरो हैं, इसमें देवी शक्तियाँ हैं तो इसमें वैज्ञानिक शक्तियाँ हैं, इन दोनों को मिलकर जूझना पड़ा वायरस से। तो कितने खतरनाक होते हैं Super Commando Dhruv के विलेंस, या मैं कहूँगा Anupam Sinha जी द्वारा बनाए गए विलेंस। तो महामानव भी उनमें से एक है, तो काफ़ी पावरफुल दिखाया गया उसको, और सभी हीरोज़ को टक्कर लेनी पड़ी, और हीरोज़ कुछ कम कर दिए गए। अगर, अगर आप KOHARAM और JALJALA को कंपेयर करेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ हीरोज़ इसमें हटा दिए गए, जैसे कि ANTHONY इसमें नहीं है, और कौन नहीं है इसमें, TIRANGA शायद नहीं है कि है पता नहीं, TIRANGA भी इसमें नहीं है। तो थोड़े बहुत मतलब अब थोड़ा सा ऐसा भी पहला KOHARAM तो एक्सपेरिमेंट था कि भाई सारे ही हीरो हों, पर JALJALA में के बाद वो ट्रेंड शुरू हुआ कि जितनी ज़रूरत है उस स्टोरी लाइन के हिसाब से वो हीरो हों और बाकी उसमें ना हो, जो अच्छा भी लगता है। और इसी के साथ में तीसरा Comics आता है हमारे पास में SARVSHAKTIMAN, जो कि ये भी 128 पेजेस का Comics रहा, MULTISTAR, और ये अपनी तरीके की कैटेगरी का लास्ट Comics रहा। ये 2004 में हमको ये देखने को मिला। जी हाँ, तो जो ट्रेंड शुरू हुआ था KOHARAM ये 2000 में, JALJALA ये 2001 में, कि 128 पेज का 40 रुपये का ये Comics देना है। साथ में ऑफकोर्स 25 रुपये का Comics हमको देखने को मिलता था, चाहे वो KAYAMAT हो 96 पेजेस का KOHARAM के साथ में ही ईयर 2000 में ही, चाहे वो SANGRAM हो 80 पेजेस का डबल फोल्डेड सेम ईयर 2001 में ही। हालांकि ये बिग साइज सेट 2 का पार्ट इसको हटाया जाता है। तो इसके बाद में 2002 में क्या हुआ और 3 में क्या हुआ बता देता हूँ। वो Comics इसलिए शामिल नहीं किए गए क्योंकि वो बिग साइज़ में नहीं थे। ईयर 2002 में आए थे विध्वंस और प्रकालय, और वो भी बिग साइज़ में अगर आते तो काफ़ी अच्छा लगता, तो वो आए थे। वो काफ़ी पहले ही रिप्रिंट हो चुके हैं, आप, आपने, और उसके भी मैं वीडियोस बना चुका हूँ, आप चेकआउट कर सकते हैं। और ईयर 2003 में ड्रैकुला सीरीज़ आई थी जो काफ़ी फेमस रही, जिसमें जो है अस्सी अस्सी पेज के दो Comics थे और एक सौ अट्ठाईस एक सौ अट्ठाईस पेज के दो Comics थे। तो चार Comics का एक काफ़ी बड़ी सीरीज़ निकली थी ड्रैकुला सीरीज़, तो वो काफ़ी फेमस थी। तो ईयर 2003 में वो हुआ। 4 की अगर मैं बात करूँ तो सम्राट सोडांगी और खलनायक Nagraj, ये भी आपने RAJ COMICS BY MANOJ GUPTA जी की तरफ से रिप्रिंट देखे होंगे। तो वो भी Comics जनरल साइज़ में पब्लिश किए थे मनोज गुप्ता जी ने। सिर्फ SARVSHAKTIMAN प्रिंट होने से रह गया था, उसका कारण भी शायद ये रहा हो कि KOHARAM, JALJALA और SARVSHAKTIMAN अभी हाल ही में रिप्रिंट हुए थे। ये 2019 में रिप्रिंट हुए थे दोनों, ये सन 2020 में रिप्रिंट हुआ था, शायद इस वजह से छूट गए थे। लेकिन जब ये बिग साइज सेट का प्रचलन शुरू हुआ और काफ़ी समय हो गया उस चीज़ों को और लोगों को चाहिए थे Comics, तो उन्होंने कुछ स्पेशल साइज़ में निकाले।
ये भी फ़र्क पड़ता है कि किस Comics को बिग साइज़ के लिए स्पेशल ट्रीटमेंट के लिए चूज़ किया गया, एक तो उसकी स्टोरी पे डिपेंड करता है, आर्ट वर्क पे डिपेंड करता है, प्लस उसकी डिमांड कितनी उस पर डिपेंड करता है। तो इन Comics की डिमांड थी पर इतनी ज़्यादा नहीं, क्योंकि 2019 में ही ये रिप्रिंट हुए थे, ये 2020 में रिप्रिंट हुआ था और काफ़ी अवेलेबल था। इस वजह से ऐसा कुछ निकालो कि वो डिफरेंट रहे, जैसे कि KOHARAM बिग साइज़ में पहली बार आया इस फॉर्मेट के साथ में, और इवन ये दोनों Comics भी, तो उससे सेल्स बढ़ती हैं। खैर, तो इस ये भी एक कारण रहा कि ये जो बिग साइज सेट थ्री है थोड़ा सा रैंडम है, मतलब अगर हम बिग साइज सेट वन और टू की बात करें तो काफ़ी कंटिन्यूएशन उसमें देखने को मिलता है। तो इसलिए इसमें सन दो हज़ार एक का एक Comics है, सन दो हज़ार का है, दो हज़ार एक का, फिर सीधा दो हज़ार चार का, बीच के Comics मिसिंग है क्योंकि वो जनरल साइज में ऑलरेडी रिप्रिंट हो चुके थे और वो तब रिप्रिंट हुए थे जब जिन Comics की डिमांड थी वो पहले रिप्रिंट हुए जनरल साइज़ में, और जो Comics अवेलेबल थे फिर वो बिग साइज़ में रिप्रिंट हुए। हालांकि इसमें भी एक्सेप्शन है, मैं बता चुका हूँ आपको कि परले और तानाशाह काफ़ी डिमांड में थे, लेकिन सीधे ही वो बिग साइज़ में पब्लिश हुए और इसीलिए ये काफ़ी आउट ऑफ स्टॉक भी रहे, फिर से रिस्टॉक हुए। अभी काफ़ी अवेलेबल है, इसलिए मैंने वीडियो बनाए तो काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं वीडियो ये। <clears throat> तो SARVSHAKTIMAN अगेन इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट ये आया, हीरोज़ देखिए लिमिटेड हो गए। अगर आप KOHARAM से कंपेयर करोगे तो काफ़ी इसमें लिमिटेड सुपर हीरोज़ हैं। JALJALA वाले सुपर हीरोज़ है, शायद इसमें BHERIYA बना हुआ नहीं है, वो एक डिफरेंस मुझे लग रहा है, और तो बाकी सारे हीरो हैं। <clears throat> तो और JALJALA में TIRANGA था, सॉरी मुझसे गलती हुई शायद, TIRANGA बना है पीछे, मैं देख नहीं पाया था, TIRANGA भी है इसमें बना है, पर मुझे याद नहीं आ रहा इसके अंदर TIRANGA का कोई कॉन्सेप्ट है। KOHARAM में तो TIRANGA पक्का था, TIRANGA है, I am sorry मुझसे भूल गई, TIRANGA भी है इसमें, ठीक। तो SARVSHAKTIMAN ने थोड़े से लिमिटेड हीरोज़ कर दिए, TIRANGA को कम कर दिया, KOBI BHERIYA कम कर दिया। शानदार स्टोरी थी वो, थोड़ी ट्विस्टेड स्टोरी थी, मतलब ऐसा होता है ना शुरू में जो बुरे लोग लग रहे होते हैं वो अच्छे निकल जाते हैं कई बार, और जो अच्छे दिख रहे होते हैं वो बुरे निकल जाते हैं, ऐसा विध्वंस और प्रकालय में हमने देखा था। लेकिन इसमें एक स्टेप और आगे चला गया, तो शुरुआत में जो बुरे लग रहे थे फिर वो ठीक लगते हैं, फिर वो बुरे लगते हैं, ऐसा कुछ है क्या। तो और उस समय का ये काफ़ी शानदार Comics निकल कर के आया था, क्योंकि सम्राट सोडांगी और जो खलनायक Nagraj थे और SARVSHAKTIMAN, ये चार Comics एक साथ आए थे चालीस चालीस रुपये की प्राइस के साथ में। जी हाँ, उनमें पेजेस थे एट्टी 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 और इसमें थे वन ट्वेंटी एट। अब आप सोचेंगे कि तीन Comics का प्राइस एट्टी, सॉरी तीन Comics में पेजेस एट्टी एट्टी और उनका प्राइस चालीस चालीस रुपये, और इसका इसमें एक सौ अट्ठाईस पेज वन ट्वेंटी एट और प्राइस चालीस क्यों? रीज़न ये था कि उन तीनों के साथ में Nagraj के टीवी सीरियल की सीडी दी गई थी, part one, part one, part three, और इसके साथ भी प्रॉमिस तो किया गया था लेकिन दी नहीं गई थी क्योंकि पेज नंबर आप देख सकते हैं। तो पेज नंबर के हिसाब से इसके चालीस रुपये जस्टिफाइड थे, बाकी के तीन Comics से जस्टिफाइड ऑफकोर्स नहीं थे क्योंकि जिनको सीडी नहीं चाहिए उनके किस काम की। इसी वजह से मैंने उनको परचेज भी नहीं किया था एक समय पे, बाद में परचेज किया तो कुछ के साथ में सीडी मिली, कुछ साथ नहीं मिली, और वो कॉस्टली रहे, मतलब हमेशा चालीस के रहे, और उसके बाद में अब तो एकदम से एक सौ तीस रुपये के हो गए थे वो। खैर, तो ये उसका एक बैक स्टोरी थी। SARVSHAKTIMAN ईयर टू थाउजेंड फोर में सिंगल वन ट्वेंटी एट पेजेस का था, लेकिन हाँ चालीस रुपये का नहीं था, वो काफ़ी Comics आए थे। इसके बाद में आ, एक सौ अट्ठाईस पेज की Comics आने बंद हो गए थे, क्योंकि प्राइस RAJ Comics इंक्रीज़ नहीं कर रहा था। ईयर टू थाउजेंड फोर के बाद में सेल्स वगैरह काफ़ी कम हो गई थी। ये वही टाइम था जब इंडस्ट्री धीरे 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 सेल्स डाउन हो रही थी। तो उन्होंने क्या करा, प्राइस तो इंक्रीज़ करने का सोचा भी नहीं, सेम प्राइस पे वो Comics निकालते चले गए, लेकिन उन्होंने पेजेस कम करते चले गए। यानी कि बीस पेज में बीस रुपये में जो पहले सिक्सटी फोर पेजेस आते थे उनको धीरे धीरे फिफ्टी सिक्स कर दिया गया। और चालीस रुपये की Comics में जो वन ट्वेंटी एट पेज आते थे धीरे धीरे उनको नाइन्टी सिक्स कर दिया गया। एट्टी वाला तो एक अलग ही केस था, वो सी डी फ्री देने की वजह से। इसके बाद में नाइन्टी सिक्स पेजेस की Comics काफ़ी आए, जैसे चक्र है, वर्तमान है, उस तरह की जो Comics थे, फ्लेमिना वगैरह। खैर तो बात करते हैं फिर से SARVSHAKTIMAN की। तो इसमें भी इस एलियन टाइप की स्टोरी है, पर ट्विस्ट अलग है, काफ़ी फ्रेश ट्रीटमेंट और काफ़ी बड़ी स्टोरी लगेगी आपको, क्योंकि इसके जो पैनल है वो जनरल जो KOHARAM JALJALA वगैरह से कंपेयर करेंगे तो छोटे छोटे पैनल्स हैं, मतलब KOHARAM जैसा फील आपको इस में आएगा और कलरिंग थोड़ी सी आपको डिफरेंट दिखेगी, तो धीरे धीरे आपको कलरिंग वगैरह का एवोल्यूशन भी दिखेगा। तो SARVSHAKTIMAN के बारे में अभी इतना ही। अब बचती है एकमात्र SARVNASH। <clears throat> तो मैंने आपको बताया था कि जब Nagraj और Super Commando Dhruv के मैंने आ, set one and set two discuss किया था, मैं Comics यहीं पड़ी है पास में, तो रेफरेंस के लिए दिखा देता हूँ। ये था बिग साइज सेट वन। तो मैंने आपको बताया कि हर साल Nagraj और Super Commando Dhruv के टू इन वन Comics आते जा रहे थे। नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में रानगरी तबाही, नाइनटीन नाइन्टी सेवन में प्रलय और विनाश, दोनों Nagraj Dhruv के टू इन वन। उसके बाद में <clears throat> नाइनटीन नाइन्टी एट में तानाशाह और SOORMA। तो SOORMA में थोड़ा चेंज ये किया गया था कि Nagraj Dhruv की पेयरिंग से हटके कुछ किया गया। SOORMA में Nagraj और PARMANU की पेयरिंग की गई, लेकिन क्रिएटर वही Anupam Sinha जी थे और विलेन भी हमको डॉक्टर वायरस ही देखने को मिला। नाइनटीन नाइन्टी एट भी ख़त्म हुआ। नाइनटीन नाइन्टी नाइन में फिर अनुपम जी ने थोड़ा सा अलग सोचा, हट करके सोचा, और उन्होंने जैसा PARMANU और Nagraj की पेयरिंग की थी वैसी Dhruv और DOGA की पेयरिंग की, जो काफ़ी अच्छी पसंद की जाने वाली पेयरिंग थी। और हर साल एक Nagraj Dhruv का टू इन वन भी हमको देखने को मिला। तो ये थोड़ा सा वेरिएशन आ गया कि हर नाइनटीन नाइन्टी एट में भी और नाइनटीन नाइन्टी नाइन में भी। जब ईयर टू थाउजेंड आया, खैर तो ईयर टू थाउजेंड में मैंने बता दिया आपको कि KOHARAM आया था प्लस KAYAMAT आया था, जो कि बिग साइज सेट टू में ही हमको देखने को मिला था, लेकिन वो आया था KOHARAM के बाद में। तो फिर से Nagraj और PARMANU की पेयरिंग जो काफ़ी पसंद की गई थी नाइनटीन नाइन्टी एट में, उसको रिपीट किया गया SOORMA के बाद KAYAMAT। और ऐसे ही जो पेयरिंग Super Commando Dhruv और DOGA की हुई थी ईयर नाइनटीन नाइन्टी एट में NISHACHAR, उसी को रिपीट किया गया SARVNASH में। लेकिन SARVNASH इस, इससे कई मामलों में कमज़ोर पड़ जाता है। एक तो ये कि इसमें डबल फोल्डेड कवर है, ऐसा SARVNASH में कोई कवर नहीं देखने को नहीं मिलता। रीज़न भी ये कि गैप काफ़ी लंबा आ गया। SOORMA और KAYAMAT में तो सिर्फ दो ही साल का गैप था और तब ऐसी चीज़ें कंटिन्यूशन में थी, और KOHARAM पहला एक्सपेरिमेंट ही था ईयर टू थाउजेंड में, तो मुझे लग ही रहा था कि डबल फोल्डेड कवर ख़त्म ही हो गए। देखिए वन ट्वेंटी एट पेजेस के साथ में आया था, लेकिन उसी साल क्योंकि वो पुरानी परंपरा थी तो उस परंपरा के तहत नाइन्टी सिक्स पेजेस का डबल फोल्डेड का काफ़ी रीजनेबल प्राइस में पच्चीस रुपये में उस वक्त अवेलेबल करवाया गया, जबकि प्राइसेस उस वक्त बढ़ चुकी थी। ये चालीस रुपये में आया था, वन ट्वेंटी एट पेजेस। ये बात मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ कि KAYAMAT का उसी समय प्राइस थर्टी रुपीज़ निकल कर गया था, लेकिन RAJ Comics ने अप्रिशिएबल काम किया था ट्वेंटी फाइव रुपीज़ रख करके। लेकिन जो है NISHACHAR और SARVNASH से काफ़ी लंबा गैप आ गया। ये नाइनटीन एटी एट में आया था और ये ईयर टू थाउजेंड सेवन में तब ग्लोसी Comics की शुरुआत हो चुकी थी। तो SARVNASH में एक ये भी, ये पहला Dhruv और DOGA का Comics बन जाता है जो ग्लोसी में था। <clears throat> इसके बाद तो खैर जितने भी Comics आए सब ग्लोसी में आए। नागायण पब्लिश हुआ था, स्पाइडर सीरीज, मतलब काफ़ी अलग ही तरीके का। टू थाउजेंड सेवन में एक तरीके से RAJ Comics का रिबूट मिला था। तो टू थाउजेंड सेवन के बाद की Comics भी एक अलग ही कैटेगरी में आती है। मुझे तीन रिबूट मुझे लगते हैं RAJ Comics मेरे हिसाब से। एक तो नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में जब लाल रंग की तबाही आया, उसके बाद ईयर टू थाउजेंड में जब KOHARAM आया, उसके बाद टू थाउजेंड सेवन में जब नागायण हमको देखने को मिली, और उसके बाद टू थाउजेंड फिफ्टीन में जब ये बालचरित्र हमको देखने को मिली, और अब टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में जब ये RAJ Comics by SANJAY GUPTA और RAJ Comics by MANOJ GUPTA दो अलग अलग प्रकाशन देखने को मिले। तो ये अलग अलग तरीके के रिबूट लगते हैं और उस समय की जो स्टोरी लाइन्स, आर्ट वर्क एक अलग ही टाइप का होता है। खैर, तो ये देखिए SARVNASH में नागायण का एड भी देखने को मिलता है इतना शानदार। और नागायण के बाद तो इतिहास ही बदल गया RAJ Comics का, अलग ही तरीके की Comics आने लग गई। बहुत फेमस सीरीज है नागायण भी। और इसके इंटरेस्टिंगली काफ़ी वेरिएंट्स हमको देखने को मिले। Normal size paper back RAJ Comics by MANOJ GUPTA जी की तरफ से, normal size collector edition RAJ Comics by MANOJ GUPTA जी की तरफ से, big size collector edition announce हो चुके हैं दोनों ही गुप्ता ब्रदर्स के द्वारा। खैर उसकी बात बाद में करेंगे। तो SARVNASH भी एक टू इन वन है Nagraj और सॉरी Dhruv और DOGA का ग्राउंड रियलिटी को लेकर के। लेकिन NISHACHAR में जो एक हमको स्पेशल ट्रीटमेंट देखने को मिला था कि Super Commando Dhruv को Anupam Sinha जी ने बनाया और DOGA को मनोज जी ने, मतलब बनाया, मतलब इंकिंग मनोज जी ने की, तो वो इफेक्ट इसमें देखने को नहीं मिला। कंप्लीटली अनुपम जी ने बनाया, पर बहुत शानदार और अच्छी कलरिंग उस समय के हिसाब से। और बॉर्डर इसके देखिए ब्लैक या कलरफुल रखे गए, पर्पल रखे गए। ये देखिए इस तरह का थोड़ा डार्क डार्क Comics लगता है ये, बहुत बहुत अच्छी कलरिंग के साथ में, और रिप्रिंट काफ़ी अच्छी क्वालिटी का हुआ है। और इसका एक वेरिएंट और आया था जिसमें वाइट बॉर्डर रखे गए थे, तो ओरिजिनली टू वेरिएंट के साथ में आया था SARVNASH, पर फिलहाल जो बिग साइज में रिप्रिंट किया गया है वो डार्क बॉर्डर के साथ ही किया गया है। तो ये इसकी अगर हम स्टोरी की बात करें SARVNASH की, तो इसमें आपको एक आतंकवादी जो अबू सलीम इसमें नाम वर्ड यूज़ किया गया, निश्चित रूप से अबू सलीम से वो प्रभावित होगा, उस पर है, मतलब कि उसमें शायद उसकी बेटी भी इसमें शामिल होती है और उस आतंकवादी को DOGA मारना चाहता है शायद, और Dhruv बोलता है कि इसको मत मारो अदरवाइज़ हो जाएगा SARVNASH, ऐसा कुछ ऐड आया था नॉर्मल फ्लैट कलरिंग के साथ में या नॉर्मल कलरिंग के साथ में। उसके बाद ये टू थाउजेंड सेवन में जो Comics आने वाला था SARVNASH, इसके साथ एक Nagraj का भी Comics प्लान होता फुंकार, उनके ऐड अलग आए थे। और बाद में जब प्लानिंग चेंज हुई, कलर्स चेंज करने की बात हुई, जब ग्लोसी की बात हुई, तो उनके ऐड भी चेंज कर दिए गए थे। तो SARVNASH और फुंकार का ऐड भी काफ़ी इंप्रूव देख करके हमको मिला था। वो ऐड मैंने पुराने वीडियोज़ में दिखाए हैं, अभी अवेलेबल नहीं है मेरे पास में। तो SARVNASH कई मामलों में एक शानदार Comics निकल करके आया। Dhruv और DOGA का पहला ग्लोसी और इस तरह की कलरिंग के साथ में, डार्क बॉर्डर के साथ में। हालांकि नारायण तो इससे कई मामलों में आगे था, उसमें डार्क बॉर्डर थे ही नहीं, मतलब बॉर्डर ही नहीं थे, बॉर्डरलेस आर्ट वर्क हमको देखने को मिला। तो यह है SARVNASH, शानदार Comics. तो इसी के साथ में मैं अपना बिग साइज सेट थ्री का रिव्यू एंड करता हूँ। मिलते हैं किसी और वीडियो में। तो ये जो बिग साइज सेट थ्री थोड़ा सा आपको रैंडम मिक्सचर मिलेगा आपको इसमें, मतलब इसमें वो जो सेट वन और सेट टू में जो कंटिन्यूशन था वो इसमें टूटा, तो इसमें रैंडम कॉमिक शामिल किए गए, फिर भी काफ़ी अच्छा एक सेट बन जाता है। इसमें SANGRAM है, SARVNASH है, KOHARAM है, SARVSHAKTIMAN है, JALJALA, और सबसे अच्छी बात है कि सारे सारे बिग साइज़ में है और बहुत अच्छी प्रिंटिंग के साथ में है। तो कई तरीके के हमको इम्प्रूवमेंट्स देखने को मिलते हैं। बस एकमात्र यही Comics है जो बिग साइज सेट, आप वन की बात कर लीजिए, टू की बात कर लीजिए, थ्री की बात कर लीजिए, फोर की बात कर लीजिए, चाहे आप फोर पॉइंट फाइव की बात करें, सिर्फ SARVNASH ही वो Comics है जो ओरिजिनली ही ग्लोसी में आया था। तो रिप्रिंट तो खैर ग्लोसी आना था, अदरवाइज सारे Comics हमको पहले मैपलीतो पेपर्स में देखने को मिले थे। मैपलीतो पेपर्स क्या होते हैं देखिए, फिर आया बाकीलाल, ये भी एक अलग ही <laughs> Comics है। सन दो हज़ार एक में भी हमको, सन दो हज़ार इक्कीस में भी हमको मैपलीतो पेपर्स देखने को मिलते हैं। तो ये नॉर्मल पेपर्स हैं with flat colouring of course. और इसी वजह से शायद बाकीलाल की Comics काफ़ी आ रही है, तीन Comics रिलीज हो चुकी है, सर्व सत्र के बाद आई थी Comics, और Dhruv Nagraj सिर्फ एक ही Comics आई है अभी तक, मतलब मेरे पास अभी एक और रिलीज हो चुकी है। खैर तो अगेन सभी को अंत तक बनाने के लिए धन्यवाद। और आप भी मुझे सजेस्ट कर सकते हैं नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक कि किस टॉप, टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊँ। एक बार फिर से सभी को धन्यवाद।